Hi twelve, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं ताबिता और गाइस आज की इस वीडियो में हम अपना चैप्टर थ्री इंडियन इकोनॉमी से पढ़ने वाले हैं और इसमें आज हम पढ़ेंगे गाइस liberalisation. इससे पहले वाली वीडियो में हमने पूरा liberalisation, Privatisation, Globalisation का मतलब समझा था, यानी कि एल पी जी होता क्या है, न्यू economic policy इसको बोलते हैं गाइस एल पी जी को, जो नाइनटीन नाइंटी वन जुलाई में आई थी। सो इसे याद रखना है, वन मार्क के क्वेश्चन में ये पूछा जाता है। आज के इस वीडियो में गाइस हम liberalisation के टॉपिक को पकड़ेंगे और क्योंकि इसमें काफ़ी सारी चीज़ें हैं तो इसके दो तीन पार्ट आने वाले हैं। liberalisation में ना गाइस सबसे पहले इसका मतलब समझते हैं। liberalisation का मतलब होता है लिबरल होना। लिबरल बोले तो छूट दे देना, ठीक है, यानी कि रिस्ट्रिक्शंस हटाना, उसे बोलते हैं लिबरल होना। कई बार हम अपने पेरेंट्स के लिए वर्ड यूज़ करते हैं, हमारे पेरेंट्स बड़े लिबरल है, यानी कि हम पे ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस नहीं है। वही वही मतलब होता है गाइस इकॉनमी लेवल पर। इकॉनमी लेवल पर गाइस जब कहा जाता है लिबरल होना, यानी कि रिस्ट्रिक्शंस हटाना। अब रिस्ट्रिक्शंस उस समय पर थी कौन सी रिस्ट्रिक्शंस गाइस? काफ़ी सारी थी, इंडस्ट्रीज पर थी, फाइनेंस पर थी, टैक्स पर थी, फॉरेन पर थी, मतलब काफ़ी सारी हमारी रिस्ट्रिक्शंस थी। अब गवर्नमेंट नाइनटीन नाइंटी वन के बाद उन सारी चीज़ों में लिबरल हुई। लिबरल बोले तो means removal of entry and growth restriction on the private sector, यानी कि प्राइवेट सेक्टर पर किस तरीके से गवर्नमेंट लिबरल हुई थी कि उन वो अपना कोई बिजनेस स्टार्ट करना चाहते तो कर सकते हैं। एंट्री एंड ग्रोथ, यानी कि ग्रोथ का मतलब हुआ अगर कोई अपने बिजनेस को बढ़ाना चाहते हैं प्राइवेट सेक्टर में तो वो बढ़ा सकते हैं, उसमें लिबरल हो गई थी। तो जो रिस्ट्रिक्शंस लगा रखी थी ना प्राइवेट सेक्टर पर स्टार्टिंग से, आज़ादी के बाद से, वो हटाई थी हम लोगों ने। सो गाइस आज की इस वीडियो में हम इंडस्ट्रियल जो रिस्ट्रिक्शंस थी वो कौन कौन सी थी और उनको कैसे हटाया था, वही रिफॉर्म पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहला है रिडक्शन इन इंडस्ट्रियल लाइसेंसिंग। पहले लाइसेंस लेना जो था ना वो बहुत एक पचड़े का काम होता था, काफ़ी सारी लाइसेंसिंग की नीड होती थी। अगर आपको नया बिजनेस स्टार्ट करना है, अगर आपको अपने बिजनेस को, जो भी आप बिजनेस कर रहे हो उसको एक एरिया से दूसरे एरिया में एक्सपेंड करना है तो भी आपको लाइसेंस की नीड है। या फिर आप डाइवर्सिफाई करना चाहते हो, यानी कि अगर अभी आपका लेदर शूज़ का काम है और आप पर्स का खोलना चाहते हो, क्लोथ्स का खोलना चाहते हो, तो भी आपको लाइसेंस लेना है, यानी कि डाइवर्सिफाई करना चाहते हो आप अपने काम को, एक के साथ दूसरा कोई स्टार्ट करना चाहते हो तो भी लाइसेंस लेना है। और ऑलमोस्ट सारे कामों के लिए लाइसेंस लेने होते थे। तो गवर्नमेंट ने क्या किया, इन सारी चीज़ों में गवर्नमेंट लिबरल हुई। लिबरल होने का मतलब था कि गवर्नमेंट ने छूट दी कि भाई करो काम जो करना चाहते हो, बस कुछ एक्सेप्ट कुछ चीज़ों के लिए उन्होंने लाइसेंस रखा, बाकी सबके लिए छूट दे दी, भैया खोलो काम और करो। So reduction in industrial licensing, licensing को कम कर दिया गया। अब अगर आपको कोई दारू वारू बेचनी है तो लाइसेंस चाहिए होगा, डिफेंस इक्विपमेंट बनाने तो लाइसेंस, यानी कि कुछ मेन काम है गाइस जो हम नॉर्मली नहीं कर सकते हैं, उनके लिए हमें लाइसेंस चाहिए होगा, ठीक है। तो सबसे पहले उन्होंने क्या किया, रिडक्शन कर दिया इंडस्ट्रियल सेक्टर में लाइसेंसिंग को। सेकेंड क्या किया उन्होंने, Decrease in the role of public sector, public sector के रोल को कम कर दिया, यानी कि पहले जो था ना गाइस टोटल सेवनटीन हमारे पब्लिक सेक्टर के लिए इंडस्ट्रीज थी जो सिर्फ पब्लिक सेक्टर यानी कि गवर्नमेंट ही चला सकती थी। अब गवर्नमेंट ने उन्हें सिर्फ तीन कर दिया था, डिफेंस, एटॉमिक एनर्जी और रेलवे, यहाँ तक अपने आप को सीमित कर दिया था। और आज की डेट में अगर मैं बात करूँ तो गाइस रेलवे भी प्राइवेट हो रहा है। सो, अब तो हर एक चीज़ प्राइवेट होने लग गई है। सो, उस समय पर गाइस क्या हुआ था कि जो भी गवर्नमेंट सारी चीज़ें अपने हाथ में अंडर कंट्रोल लेके चलती थी, अब गवर्नमेंट ने उनको कम किया, अपना रोल कम करके प्राइवेट को दिया। ये सब चीज़ें मैं आपको बता चुकी हूँ कि ऐसा वो क्यों कर रही थी, क्योंकि बाहर से एम एन सीज़ का आना था, यहाँ पे प्राइवेट जो कंपनीज है उनको यहाँ पे आगे बढ़ाना था ताकि प्राइवेट जो भी कंपनीज होगी गाइस वो कंपटीशन लड़ सके कौन सी फॉरेन एम एन सीज से। सो, इस समय पर गवर्नमेंट को थोड़ा पीछे हटना ज़रूरी था। दूसरी चीज़ आपको पता ही है कि गवर्नमेंट सेक्टर जो था गाइस वो इतना अच्छा काम नहीं कर रहा था, ठीक है, तो ये रीज़न था। थर्ड क्या था guys, de reservation under small scale industry. अब हमने ना उन्नीस सौ सैंतालीस में हम आज़ाद हुए, उसके बाद जब हमारी फाइव इयर्स पॉलिसीज बनने लगी तो हमने स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ को रिजर्व कर दिया था, यानी कि कुछ कामों को हमने रिजर्व रख दिया था स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ के लिए कि इनके अलावा कोई और ये काम नहीं कर सकता। लेकिन अब नाइनटीन नाइंटी वन में हमने लेकिन इसमें चेंजेस लेके आए, हमने कहा नहीं, अब हमें इसे डी रिजर्व करना है। डी रिजर्व बोले तो जो हमने रिजर्वेशन कर रखी थी उसको हटाना है। तो अब जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज के लिए काम रखे हुए थे उनको ओपन किया कि और लोग भी इस काम को कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज ही इस काम को करेंगी और अदर बिजनेस हाउसेज भी इस काम को कर सकते हैं। फोर्थ गाइस था एम आर टी पी act कहलाता है ये, Monopolies and Restrictive Trade Practice Act, M R T P Act इसको बोलते हैं गाइस। नाइनटीन सिक्सटी नाइन में ये आया था। अब क्या था, इधर गवर्नमेंट ने मतलब बहुत सारा इस एक्ट में क्या है रिस्ट्रिक्शन है ताकि मोनोपोली क्रिएट ना हो जाए, यानी कि कोई कंपनी आके अपना सारी जगह पर अपने आप को फैला ना दे, अपना हुक्म ना चलाने लग जाए, अपने मार्केट रेट से भी ज़्यादा सामान ना बेचने लग जाए। तो ये एक्ट होता है गाइस कि भाई दो बिजनेस मिले और उन्होंने एक ताकत बना दी। अब लोगों को इस समय पर ऐसा कहाँ हो रहा है गाइस, इस समय पर हो रहा है आपके मोबाइल फ़ोन्स के बिल में। तो बहुत ज़्यादा इस चीज़ को बोलती हूँ गाइस कि मोबाइल फ़ोन का अगर आप देखो ना, पहले तो जियो फ्री में दिया गया और आज की डेट में एक्स्ट्रा कितने चार्जेस कर दिए। इवन जियो ने ही नहीं, एयरटेल ने, वोडाफोन ने, सबके चार्जेस डबल से भी ज़्यादा हो गए हैं, है ना। सो, उस समय पर ये एक्ट था Monopoly and Restrictive Trade Practice Act. इसमें क्या होता था, दो तीन कंपनी मिलकर अगर मोनोपोली क्रिएट करेगी तो उनको रोकने के लिए था, लेकिन इसमें भी ढील दे दी गई कि आप जो चाहे कर सकते हो, मर्ज करना चाहते हो अपने बिजनेस को, अमलगमेट करना चाहते हो, दूसरे बिजनेस के साथ मिलना चाहते हो, मिल सकते हो। तो इसमें भी हमें liberalisation दे दी गई थी, जिसकी वजह से जो लोग बिजनेस मिलकर, अब जैसे हीरो होंडा है, तो हीरो अलग कंपनी थी गाइज, होंडा अलग थी, तो हीरो होंडा मिल गया, मारुति सुजुकी। तो इस तरीके से दो दो कंपनियां मिलकर क्या बना दी थी, अपनी एक कंपनी बना लेती थी। सो, ये चारों चीज़ों में गाइज हमारे इंडस्ट्रियल सेक्टर में रिफॉर्म हुआ, जो कि एक पॉजिटिव वे के लिए किया गया था ताकि देश में प्राइवेट सेक्टर को मोटिव मतलब प्राइवेट सेक्टर को बढ़ावा मिल सके और फॉरेन कंपटीशन जब आए तो हम उनके साथ compete कर सकें। I hope guys आपको ये पार्ट समझ आया होगा, और समझ आया तो आपको पता है आपको क्या करना है। वीडियो को लाइक ज़रूर करना है गाइस, और अपने प्यारे से कमेंट्स करने हैं, और अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब करना। Thank you.